नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains पर। मैं पंकज तिवारी आपके लिए लेकर के आया हूं जिसका आपको इंतजार था, उसका दूसरा भाग, किसका? gandhinah sansmaranam. और हम पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं की शाश्वती। तो याद रखिएगा कि शाश्वती जो हमारी ऐच्छिक है उसका हम पाठ जो हमारा अगला चल रहा था gandhinah sansmaranam, गांधी जी किस प्रकार से श्रवण कुमार से मोहित हो जाते हैं उसकी श्रवण भक्ति पर और मातृ पितृ भक्ति पर, तो उसी का अगला भाग लेकर के हम जल्दी से जल्दी आपके साथ आ गए हैं। और तो आप लोग भी हमारे साथ उपस्थित होकर के अपनी पुस्तक को उद्घाटन खोल करके सामने बैठ जाइए। चलिए चलते हैं, देखते हैं। लिखा हुआ है कि कक्षा ग्यारहवीं संस्कृत ऐच्छिक gandhinah sansmaranam अनुवाद भाग दो। चलिए भाग दो पर चलते हैं। ये हमारा भाग दो में दूसरा नंबर का पैराग्राफ। पहले पैराग्राफ में हमने देखा था कि उसमें गांधी जी ने पिता के द्वारा दी गई उस पुस्तक को देखा और कठपुतलियों के द्वारा उन्होंने जैसे ही उस भक्ति को देखा तो इधर उधर विचार करते हुए गांव में ग्रामम ग्रामम पलायतम, इधर उधर गांव गांव में जाकर के पर्यटन करते हुए उन्होंने उस पर चर्चा की। और अब देखेंगे उस नाटक को जब देखने के बाद कौन से नाटक को, कठपुतलियों के नाटक को देखा। अब उसके बाद दूसरे पैराग्राफ में क्या है जरा देखेंगे। नाटकांतर, क्या लिखा है? नाटकांतर संबंधिन्य अपरः तत्सदृशी घटनैकसः संवृत्ता। नाटकांतर दीर्घ संधि, नाटक के बाद, उस नाटक के बाद संबंधिन्य अपरः सात्र तत् सदृशी घटनैकसः, उस नाटक के बाद जो नाटक उन्होंने देखा कठपुतलियों का, उस नाटक के बाद कुछ संबंधिन्य अपरः मतलब दूसरा, दूसरे तादृशी माने देखा, दूसरी घटना को देखा। दूसरी घटना को देखने के लिए संवृत्ता माने कहा गया है तत्कालमेव, उसी समय कयापि नाटक मंडल्याः प्रयुक्तम, उसी समय कोई कोई कयापि कोई भी कोई भी नाटक मंडली को उन्होंने प्रयुक्त किया और देखा। नाटकम अवलोकयितुम पितुराज्ञानुज्ञाम अद्य गच्छामः, नाटक को देखने के लिए, तुमुन प्रत्यय लगा है इसलिए देखने के लिए, और नाटकम अवलोकयितुम, अवलोकयितुम माने देखने के लिए, नाटक को देखने के लिए पितुरनुज्ञाम अद्य गच्छत, पिताजी की आज्ञा को लिया। उस नाटक को उन्होंने देखा कि कुछ नाटक होने वाला है, कुछ नाटक मंडली के द्वारा ये काम हो रहा है। तो किस घटना के बाद, उस जो कठपुतलियों वाली उन्होंने घटना को देखा, उसके बाद उन्होंने पिता की आज्ञा को लेकर के एक मंडली, एक नाटक मंडली को देखने के लिए, नाटक को देखने के लिए आज्ञा ली। तन नाटकम, उस नाटक को, वह नाटक कौन सा, हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र चरितात्मका, चरितात्मकम आशीत, और हरिश्चंद्र की आत्मक माने आत्मकथा पर, हरिश्चंद्र की चरितार्थ, चरितार्थ पर यह नाटक था। अब देखें तत् तद एतत् लोक लोचना लोचना असेचकनम मम मानसा आकर्षयत, अर्थात उसको देख करके तत्लोचनम माने उन हमारी आंखों को सेचन, मैंने अपनी आंखों को मम माने मेरी, मैंने अपनी आंखों को सिंचन किया, आंखों को ठंडा किया उस नाटक को देख करके, पिताजी की आज्ञा को लेकर के। मनसा आकर्षित, और मेरा मन भी उनके साथ उसको नाटक के प्रति क्या हो गया, आकर्ष हो गया, आकर्षित हो गया। किंतु अनुज्ञताम कतिकृत्वम प्राप्त गंतुम शक्यत, लेकिन वो कह रहा है किंतु, लेकिन अनुज्ञताम, अनुज्ञ, अनुज्ञाम का मतलब होता है आज्ञा, अनुज्ञाम का मतलब आज्ञा, लेकिन कितनी बार आज्ञा को, कतिवारम, कतिवारम माने कितनी बार आज्ञा को प्राप्त किया जाए, लिया जाए। पिताजी से कितनी बार, एक बार आज्ञा ले ली उस नाटक को देख के आ गए, लेकिन कौन से नाटक को, हरिश्चंद्र की चरितार्थ में आत्म आसीत, अर्थात हरिश्चंद्र के बारे में उन्होंने एक बार पिताजी से आज्ञा ले ली और नाटक को देखा है। अब वो सोच रहे हैं किंतु बार कितनी बार पिताजी से आज्ञा को प्राप्त किया जाए और आज्ञा को लेकर के गंतुम सकते, कितनी बार जा सकते, बार बार तो जा नहीं सकते हैं। तथा अपि एतन निमित्तम व्यसनम नैव मामुंचत। अब क्या होता है, बोले कि जैसे जैसे ही मैंने देखा तो तत्निमित्तम व्यसनम, अब मेरे मन में ये बार बार चिंतन हो रहा है, व्यसन हो रहा है कि निस्संख्यावारम इदम नाटकम मया स्वयं मनसा प्रयुक्तम स्यात्, और मेरे मन में वही बार बार चल रहा है, बार बार चल रहा है कि वो नाटक हरिश्चंद्र के द्वारा, हरिश्चंद्र के द्वारा इस प्रकार से निसंख्य वारम, अनेक बार, अनेक बार उस नाटक को मैंने स्वयं अपने मन में ही सोचा, पूरे नाटक को मन में चिंतन किया, बैठ करके सोच रहे हैं कि हरिश्चंद्र के द्वारा ये किया गया, ये किया गया, ये किया गया। इस प्रकार से कितनी बार, असंख्य बार, निसंख्य बारम इदम माने अनेक बारम, अनेक बार मैंने उस नाटक को मया माने मेरे द्वारा क्या किया गया, स्वयं मनसा माने अपने स्वयं के मन में प्रयुक्तम स्यात् माने प्रयोग किया, सोचा। हरिश्चंद्रेणेव, हरिश्चंद्रेणेव सर्वे रपि कस्मात्, हरिश्चंद्रेण, हरिश्चंद्र के द्वारा सर्वे रपि माने सब जगह भी, कस्मात माने कैसे, हमेशा, सब सर्वे रपि कस्मात सत्यवर सत्यवद सत्यवादिर्भिर भवितव्यम, क्या सभी हरिश्चंद्र की समान सत्यवादी नहीं हो सकते हैं? हो सकते हैं। इत्यस्य प्रश्नो दिवानिशम में मनसी पुनः पुनः आस्फुरत सत्यानुसरणम सत्या सत्य सस्यार्थे हरिश्चंद्र वन्नी विकल्पेन मनसा क्लेशमानम अनुभव। और यह जो वो ये कह रहे हैं, क्या सभी लोग राजा हरिश्चंद्र के समान सत्यवादी नहीं हो सकते हैं? इत्यस्य प्रश्नो, यह प्रश्न दिन रात, दिवा माने दिन, निशम माने रात, दिन रात में माने मेरे, मनसी माने मन में, मनसी में सप्तमी लगी है, इसलिए मन में पुनः पुनः माने बार बार आ स्फुरत माने आता है कि सत्य अनुसरण, क्या सत्य का अनुसरण नहीं किया जा सकता है? क्या सत्य का अनुसरण नहीं है? सत्य सत्यवान नहीं हो सकता है, सत्य को सत्य की भावना से नहीं देखा जा सकता है। और, और क्या जो बोले कि हरिश्चंद्र वन निर्विकल्प और हरिश्चंद्र के समान मनसा क्लेशानु अनुभव, और जिस प्रकार से हरिश्चंद्र के समान अपने मन को मन से समझाया नहीं जा सकता है कि हमें भी सत्य बोलना है, हम सत्य के अनुसार पथ पर चल सकते हैं, मार्ग पर चल सकते हैं। तो इस प्रकार उन्होंने मन में सोच रहे हैं कि बार बार उनके दिमाग में यही बात चल रही है कि क्या किया जाए, क्या किया जाए, क्या किया जाए। अब देखेंगे यहाँ पर थोड़ा सा इसकी वो देख लेंगे कि कौन कौन सी व्याकरणात्मक यहाँ टिप्पणी है। तो यहाँ देख लेंगे नाटकांतर में यहाँ दीर्घ संधि है, संबंधिन्या परह माने संबंधी अपरह, वो तो यहाँ पर हमारी यण संधि हो जाएगी। घटनई के साथ घटन घटना धन एकह, तो घटनई का यहाँ वृद्धि संधि हो गई है। और तत्कालम एव, तत्कालम अलग हो जाएगा, एव अलग हो जाएगा। कयापी में कया धन अपि, तो कयापी दीर्घ संधि हो जाएगा। नाटक मंडल्याह, नाटक मंडल्याह में तृतीय विभक्ति, नाटक मंडली के द्वारा प्रयुक्त, नाटक मंडल्याह मंडली, तो जननी जननीम जनन्या, नदी नदीम नद्या, मंडली मंडलीम मंडल्या, तो तृतीय विभक्ति लगी हुई है। ठीक, नाटकम अवलोकयितुम, तुमुन प्रत्यय लगा हुआ है और लोक अवलोक धातु है देखने के अर्थ में नाटकम। और पितुरज्ञान, पितुर अनुज्ञाम, पितुर अनुज्ञाम पिता के द्वारा अद्य गक्षम, अद्य गक्षम में अधि उपसर्ग लगा है, गम धातु है, अद्य गक्षम बना हुआ है। तन्नाटकम, तत्धन नाटकम व्यंजन संधि है। हरिश्चंद्र चरितात्म चरितात्मकम आसीत, तत् तत् एतत् तत् तदेतत् लोचन सेचकन मम मान मनस मानस आकर्षम किंतु किंतु यहाँ यण संधि अनुज्ञाम, किंतु अनुज्ञाम माने यण संधि है। कतिकृत्य, कतिकृत्य का मतलब कितनी बारम प्राप्य गंतुम शक्ति, गंतुम में तुमन प्रत्यय है, शक्यत यहाँ धातु लगी हुई है, ठीक है ना। एत एताम एयु विधि लगना चाहिए कि अर्थ में कितनी बार आज्ञा को लेकर के जा, जाना चाहिए। तथा अपि एतन निमित्तम, तो यहाँ दीर्घ संधि है, नैव ना धन ऐव यहाँ वृद्धि संधि है। निःशंक वारम इदम नाटकम मया, यहाँ पर अहम माम मया तृतीय विभक्ति, अहम माम मया मह्यम मम मत मम मई, मत मम मई, तो यहाँ तृतीय विभक्ति स्वयं मनसा, मनसा प्रयुक्तम स्यात् हरिश्चंद्रेणेव, तो हरिश्चंद्रेण में तृतीय विभक्ति लगी हुई है। और संधि देखेंगे तो वहां हमारी कौन सी संधि हो गई, व्यंजन संधि हो जाएगी। सर्वे रपि, सर्वे धन अपि विसर्ग संधि, सर्वई धन अपि विसर्ग संधि हो जाएगी। कस्मात में पंचमी विभक्ति है, सत्यवदिर्भिर, तो सत्यवादी ही भिर और न भवितव्यम विसर्ग संधि हो जाएगी। इत्तेस्य प्रश्नों दिवानिशम, दिवा अनिशम मन दिन रात, ठीक है ना।
दिवा निशम दिन रात में, यहाँ दिन रात में हमारा द्वंद्व समास हो जाएगा, में भी रूप है, में मेरा मन, तो यहाँ में भी हमारा वैकल्पिक रूप है और अस्मद का। पुनः पुनः अस्फुरत सत्यानुसरणम दीर्घ संधि लगी हुई है। सत्य स्यार्थ, सत्य स्यार्थ हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र वर्ण वर्ण निर्विकल्पेन तृतीय विभक्ति मनसा क्लेशानु अनुभव दीर्घ संधि लगी हुई है, ठीक है ना। चले आगे देखेंगे हम। अब यहां पर उन्होंने देख लिया है कि उनके मन में बार बार यही दिमाग में चल रहा है, क्या सत्य को सत्य के समान नहीं देखा जा सकता है, मन को भावना से उसको नहीं समझा सकता। इत्तेस आदर्श एक एवं में मनस्या अभिभूत, यही आदर्श एक हमारे दिमाग में क्या है, बार बार अभिभूत हो रहा है कि क्या सत्य को सत्य के सब लोग सत्य नहीं बोल सकते हैं, क्या सबके मन में यही नहीं है कि सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र के समान मार्ग मार्ग पर चलें। और हरिश्चंद्र कथायाम अक्षरशः सत्य सत्वत प्रतिरति आसीत, उन्होंने देखा कि हरिश्चंद्र की कथा बिल्कुल अक्षरशः बिल्कुल सत्य के समान प्रतीत होती है। सर्वस्यास्य स्मरणम अनेकसो मे नेत्राभ्याम मणि निस्सारिता, बोले सर्वस्व माने सब जगह स्मरण यही याद रहता है, अनेकसो मे माने मेरे नेत्राभ्याम निस्सरति, मेरे नेत्रों में वही वही बार बार वही दिखाई देती है। हरिश्चंद्र श्रवणम अनुभाव अपि, हरिश्चंद्र और क्या श्रवण कुमार की जो मम माने मेरे हृदय में नित्य संहित स्तः, और हरि हरिश्चंद्र और श्रवण कुमार की कथा जो है मेरे हृदय में हमेशा क्या है जिसे मिटाया नहीं जा सकता, इस प्रकार से स्थापित हो गई। सन्निहित स्तः अद्यापि आज भी तन नाटक पाठेनो, आज भी उस नाटक के पाठ के द्वारा पूर्व बनने हृदयम, मेरे पूर्व मेरे मन में मेरे हृदय में विलीयत विलीयत इत्यहम जाने, और आज भी मेरे हृदय में वह क्या है विलीय है, मैं आज भी उसकी क्या है हृदय से उसको पढ़ता हूं, चाहता हूं, ठीक है ना। तो मनस्या आविर्भूता, यहां दीर्घ संधि लगी हुई है। कथायाम अक्षरशः, यहां पर व्यंजन संधि सतत्व सतत्व प्रतिरतिरासीत, यहां दीर्घ संधि है, विसर्ग संधि आसीत, और यहाँ सर्वस्यास्य षष्ठी विभक्ति स्मरणम अनेकसौ, यहाँ पर भी नेत्राभ्याम मणि, यहाँ द्वितीय विभक्ति लगी है, मणि अलग हो जाएगा, नेत्राभ्याम मणि। निस्सारितान निधन सारितान विसर्ग संधि है, श्रवणमा अनुभव श्रवण अनु श्रवणौ अनुभवपि, ठीक है ना। तो यहाँ पर अयादि संधि हो जाएगी, हृदय नित्य सहित द्वितीय द्विवचन है और द्वंद्व समास भी है, अद्यापि में दीर्घ संधि है, तत्नाटक पाठन में तृतीय विभक्ति का एक वचन, पूर्व मन में मैं हृदयम विलीयता इत्यहम जाने। चले आगे देखेंगे।
प्रसंग पर चलते हैं। प्रसंग क्या कह रहा है, प्रसंग देखिए जरा कि अयम गद्यांश, यह गद्यांश, यह गद्यांश अस्माकम माने हमारी, अस्माकम माने हमारी, यह गद्य का अंश हमारी पाठ्य पुस्तकस्य, षष्ठी विभक्ति का एक वचन, पाठ्य पुस्तकस्य मान पर पाठ्य पुस्तक शाश्वती इत्यस्य माने शाश्वती के gandhinah sansmaranam, गांधी के संस्मरण इति शीर्षक पाठात, माने इस शीर्षक पाठ से उद्धृता माने उद्धृत है। मूलतः पाठोयम, मूल रूप से यह पाठ है हमारा सत्य शोधनम, सत्य शोधनम का मतलब सत्य शोधनम नामना माने नामक, ग्रंथात माने ग्रंथ से, संकलिता माने संकलित किया गया है। अस्मिन गद्यांश, इस गद्यांश में गांधी महोदयेन, गांधी महोदय के द्वारा हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र चरितात्मम नाटकस्य, नाटकस्य तस्य जीवने कियत् प्रभावः जातः इति प्रस्तुताः, इति प्रस्तुताः, ठीक है ना, इति प्रस्तुताः में देखें और उन्होंने कहा प्रसंग। चलिए ठीक है ना, ये रहेगा हमारा प्रसंग हिंदी में। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक शाश्वती प्रथम भाग के gandhinah sansmaranam शीर्षक पाठ से लिया गया है। मूलतः यह पाठ गांधी के संस्कृत भाषा में अनुदित सत्य शोधन नामक ग्रंथ से संकलित किया गया है। इस गद्यांश में गांधी जी ने किसी नाटक मंडली द्वारा प्रयुक्त हरिश्चंद्र नाटक को देखने के, देखने से उनके हृदय पर जो अमिट प्रभाव पड़ा उसका वर्णन किया गया है। अब उनके हृदय में जो, अब उन्होंने हरिश्चंद्र का नाटक देख लिया वो भी अमिट हो गया है। श्रवण कुमार की नाटक मंडली देख ली है, कठपुतलियों का नाटक देखा, वो भी उनके हृदय में अमिट हो गया है। मतलब अब वो ये सोच रहे हैं क्या हम सब सत्य नहीं बोल सकते। उनके दिमाग में वही चलता रहता है, क्या ये पूरा संसार राजा हरिश्चंद्र के समान सत्य नहीं बोल सकता? क्या श्रवण कुमार के समान सारे बच्चे नहीं हो सकते हैं कि पितृ और मातृभक्ति कर सके? इस प्रकार का उनके दिमाग पर ये सारी चीजें चल रही हैं, ठीक है ना। तो हरिश्चंद्र आत्मनः नाटकस्य तस्य जीवने कियत प्रभाव आ जाता, उनके प्रभाव क्या चला गया है, तो ये सारी चर्चा उस पर दी हुई है। चले आगे देखेंगे। अब रहेगा हमारा हिंदी, संस्कृत से हिंदी शब्दार्थ देखें जरा। समृता क्या लिखा हुआ है, समृता, समृता दिया हुआ है। समृता माने हुई, अवलोकयितुम माने देखने के लिए, अवलोकयितुम माने देखने के लिए, अद्य गच्छत माने प्राप्त की, अद्य गच्छत का मतलब प्राप्त की, और लोचना सेचनकम, सेचनकम नेत्रों को शीतल करने के लिए, अपनी आंखों को सिंचन करने के लिए, आकर्षयत माने आकर्षित किया, आकर्षित किया, और कतिकृत्व माने कितनी बार, कतिकृत्व का मतलब कितनी बार।
कितनी बार? व्यसनम मन लगन या आसक्ति, लगन या आसक्ति, कितनी बार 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 उसको देखा जाए, ये मन में उनके दिमाग में चल रहा है। निसंक बारम अनेक बारम, दिवा निशम माने दिन रात, निसारितानी निकाले हैं बहाए हैं, दिन रात निकाले हैं बहाए हैं। विलीयते माने लीन हो रहा है, विलीयते मतलब लीन हो रहा है। और जाने जानता हूं, जाने जानता हूं, ये शब्दार्थ है। जरा शब्दार्थ को देखते चलिएगा अच्छे से, इसका शब्दार्थ अगर दिमाग पे अच्छे से चढ़ जाते हैं तो अर्थ निकालते अच्छे से बन जाता है। नाटकांतर संबंधिनी माने नाट्य संबंधिनी, नाटक संबंधी। अपरह माने द्वितीय, तत् सदृशी माने तस्य सदृशी तुल्य। एका घटना संवृता जाता, एतत् कालमेव, एतत् कालमेव अस्मिन् समये एव कयापि नाटक मंडल्याः, उसी समय एक कोई नाटक मंडली प्रयुक्तम माने प्रदर्शित की गई, नाटकम रूपकम नाटक के रूप में, तो उसको देखने के लिए क्या है वो हतोत्साहित हुए और पिताजी से आज्ञा ली। अवलोकितुम देखने के लिए, दृष्टुम पितुः स्वजन कश्य पिता के द्वारा अनुज्ञताम आज्ञाम आदेशम हुआ, आज्ञा को लिया और अद्य गच्छम प्राप्तवान पहुंचे। तन्नाटकम तत्नाटकम नाट्यम हरिश्चंद्र चरितात्मकम हरिश्चंद्र चरिता चरित्र संबंधी आसीत तदेतत् तत् एतत् लोचन आसेचनकम नेत्राणि आसेचनकम अर्थात अपनी आंखों को उस नाटक को देख करके अपनी आंखों को आसेचन किया और शीतलादायकम और ठंडा कर लिया, नेत्र नंददायकम तन्नाटकम क्या हो जाएगा शीतला। अर्थात अपनी उस नाटक को देखने पिताजी की आज्ञा ली, उस नाटक को देखने गए, उनकी आंखों को क्या शीतलता प्रदान हुई, ठंडी हुई। मम माने में, मानसम मन चेता आकर्षयत आकृष्टम अकरोत आकर्षित हुए उसको देख करके। अनुज्ञा अनुज्ञाम आज्ञा कति कृति कृतिकत्व कतिवारम कतिकत्व कृतिवारम प्राप्त माना लब्ध्वा कितनी बार प्राप्त की जाए आज्ञा को और कितनी बार पिताजी आज्ञा देंगे। गंतुम शक्यते कितनी बार आज्ञा लेकर के गंतुम जाने की इच्छा होगी। तथापि एतत् निमित्तम एतत् विषय इस विषय पर व्यसनम आसक्ति मेरी लगन लग गई है, आसक्ति लग गई है। नैव माम अमुंच माम ना त्यक्तवान और मैं उसको त्याग नहीं सकता। निसंक वारम अनेक वारम, निसंक वारम अनेक वारम इदम नाटकम इदम नाट्यम इदम नाट्यम मया गांधिना मया गांधिना। आगे देखेंगे स्वयं मनसा, स्वयं मनसा माने चेता, चेतसा प्रयुक्तम स्यात्, प्रयुक्तम भवेत। हरिश्चंद्रनेव हरिश्चंद्रवत सर्वैरपि कस्मात् कथम सत्यवादिना न भवितव्यम। सत्य देखिए, कस्मात् सत्यवदि सत्यवद भी भवितव्यम, कथम सत्यवद भी न भवितव्यम अधोत अवशेष अवश्यमेवम इति सः एवं अयम दिवानिशम अहर्निशम, दिन और रात, दिन और रात कितनी बार इस बात को सोचा जाए। मैं मनसी, मैं मनसी मम चेतसी पुनः पुनः भूया भूया आस्फुरत स्फुरितवान। सत्य सत्यानुसरणम, सत्यस्य अनुसरणम, और सत्य को अनुसरण नहीं किया जा सकता। सत्या सत्य स्यार्थे सत्यस्य कृते हरिश्चंद्रवत, हरिश्चंद्र यथा जैसे निर्विकल्पेन मन सत्यनिष्ठया मनसः चेतसः, मनसः चेतसः क्लेशानुभवः, क्लेशानाम अनुभवः, कष्टानाम अनुभवः, क्लेशानु अनुभवः इत्यस्य आदर्शः एक एव मे मम मनसि चेतसि आविर्भूत प्रकटितम, प्रकटितम। व्याख्या में हरिश्चंद्र कथायाम, हरिश्चंद्रस्य गाथायाम, हरिश्चंद्र की कथा अक्षरशः पूर्णतः सत्यत्व प्रतीति, सत्वस्य विश्वासः आती, सत्य पर विश्वास होना चाहिए और पूर्णतः सत्य होना चाहिए। सर्वस्व अश्व संपूर्णस्य, संपूर्णस्य अश्व, संपूर्ण को उन्होंने देखा। स्मरणम अनेकशः, स्मरणम अनेकशः अनेक वारम नेत्राभ्याम लोचनाभ्याम, नेत्राभ्याम लोचनाभ्याम अणि अश्रु बिंदवा, अश्रु बिंदु बार बार निस्सारिता माने प्रवाहितानि, बार बार नेत्रों से हमारे ये सोच को सोच करके आंखों से क्या आता है, ये हमारे अश्रु निकलते हैं। हरिश्चंद्र श्रवणो, हरिश्चंद्र और श्रवणश्च, इसमें द्वंद्व समास। उभौ अपि दोनों भी क्या है, मम माने मेरे, मम माने मेरे, हृदयम माने हृदयम नित्यम, हृदय नित्यम सन्निहिता सदैव विद्यमान स्तः। और हरिश्चंद्र और श्रवण की जो कथा है उस वो कथा हमारे हृदय में सदैव क्या रहेगी, विद्यमान रहेगी। अद्यापि आज भी, इदानीम अपि भी तन नाटक पाठेन तस्य नाटकस्य पाठेन पूर्वत, उस नाटक को पढ़ने, उस नाटक के पढ़ने से पूर्व विलीय हृदयम विलीयते तल्लीनो जायते, उसको क्या है पढ़ने पढ़ने के द्वारा मेरा हृदय क्या हो जाता है, विलीयते माने लीन हो जाता है। इत्यहम जाने, यह मैं जानता हूँ। और आज भी वो मेरा उसी में क्या होता है, लीन रहता है। भावार्थ को देखें, भावार्थ हिंदी में रहेगा, जरा देखें।
नाटक नाटक से संबंधित एक और उसके समान अन्य घटना घटित हुई। कौन से नाटक से? जब उन्होंने श्रवण कुमार की और कठपुतली के नाटक को देखा तो उन्होंने देखा कि उस नाटक से संबंधित एक और उनके सामने क्या है, एक घटना घटित हुई। इसी समय ही किसी नाटक मंडली द्वारा प्रयुक्त नाटक को देखने के लिए पिताजी की आज्ञा को मैंने प्राप्त किया। पिताजी से आज्ञा ली और उस नाटक मंडली के द्वारा उस नाटक को देखने के लिए गया गया। वह नाटक हरिश्चंद्र के चरित्र से संबंधित था। वह जो नाटक था वह हरिश्चंद्र के चरित्र से संबंधित था। नेत्रों को शीतलता प्रदान करने वाले इस प्रकार के उस नाटक ने मेरे मन को, क्या कह रहे हैं कि नेत्रों को शीतलता प्रदान करने वाले इस प्रकार के उस नाटक ने मेरे मन को आकर्षित कर लिया, मेरे मन को आकर्षित कर लिया। परंतु आज्ञा प्राप्त करके कितनी बार जाया जा सकता है। उस नाटक ने क्या कर दिया, मेरे हृदय को आकर्षित कर लिया है और मुझे ऐसा लगता है कि मैं बार बार उस नाटक को देखने के लिए जाऊं तो, परंतु कितनी बार मैं पिताजी से कहूं कि मुझे नाटक देखने जाना है, मुझे आज्ञा दे दीजिए, तो बोले कितनी बार जाया जा सकता है। फिर भी इसके निमित्त आसक्ति ने मुझे नहीं छोड़ा और मेरी जो लगन थी, मुझे बार बार देखने की इच्छा हो रही थी, उस आसक्ति ने मुझे नहीं छोड़ा। अनेक बार अनेक बार इस नाटक को मैंने स्वयं से मन में प्रयुक्त किया, स्वयं से मन ही मन में मैंने उसको देखा। और हरिश्चंद्र के समान सभी को क्यों नहीं सत्यवादी होना चाहिए, हरिश्चंद्र के समान क्यों नहीं सत्यवादी होना चाहिए, यही प्रश्न दिन रात मेरे मन में बार बार उठता है। यही प्रश्न लेकर के वो बार बार सोचते हैं कि मेरे हृदय की क्या हम सब लोग सत्यवादी नहीं हो सकते हैं, सत्यवान नहीं हो सकते हैं, राजा हरिश्चंद्र के समान सत्यवादी। आज भी यह कथा प्रचलित है, आज भी ये सूक्ति है, ये कहा, कहावत मुहावरा है कि कई बोल कई लोग बोलते हैं कि हाँ हम सत्य बोल रहे हैं, तो बोले अरे हाँ तुम तो होगे सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र, तुम बहुत सत्य बोलते हो, दिन भर तो झूठ बोलते हो, आज हरिश्चंद्र जैसी बातें कर रहे हो, ये बोलते हैं ना। तो ये मुहावरा लोकोक्ति जैसी होती है, तो इस प्रकार से कई लोग बोलते भी हैं, ठीक है ना। तो वो यही सोच रहे हैं गांधी जी कि इस प्रकार से क्या सब लोग सत्यवादी नहीं हो सकते हैं, सत्य के लिए सत्य का अनुसरण करना चाहिए, सत्य के लिए सत्य का अनुसरण नहीं हो सकता है क्या। मन से कष्टों का अनुभव करना मन में उभरने लगा, मन से क्या कह रहे हैं, मन से कष्टों का अनुभव करना मन में उभरने लगा है। और अब हम क्या सत्य से सत्य को का अनुसरण नहीं कर सकते, सत्यवादी नहीं हो सकते, सत्य को नहीं बोल सकते हैं क्या। और अगर हम इस प्रकार का अनुभव करते हैं तो क्या होता है, वो मन में ही हमारे कष्ट क्या होते हैं, उभर आते हैं। यही एक आदर्श ही मेरे मन में प्रकट हुआ है और यही मैंने एक उससे, उस कहानी से, उस नाटक से, मैंने उस मंडली से यही देखा है, सीखा है, यही प्रकट हो रहा है। हरिश्चंद्र की कहानी में अक्षरशः सत्यता को प्रतीति थी।
अर्थात उनके एक एक अक्षर में, उनके एक एक वाणी में, उनके एक एक शब्द में सत्यवादिता झलक रही थी। यही उनकी अक्षरशः सत्यता की प्रतीति थी। और वो कह रहे हैं इनके सबके स्मरण ने मेरे नेत्रों में अनेक बार आंसू बहाए। मैं जब भी बैठता हूं सोचता हूं कि राजा हरिश्चंद्र राजा हरिश्चंद्र और श्रवण कुमार की भक्ति को देखता हूं तो मेरे आंखों से अश्रुपात होते हैं। मैं बार बार यही सोचता हूं और मैं कई बार बोले रोया हूं ये सोच सोच करके कि क्या इस संसार सत्यवादी नहीं हो सकता, हर व्यक्ति एक दूसरे से सत्य नहीं बोल सकता है, लोगों का लोगों के प्रति प्रेम नहीं हो सकता है, आत्मसमर्पण की भावना नहीं हो सकती है। ये जो युद्ध भूमि चल रही है, लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, क्या ये सब एक हम एक साथ मिलकर के सत्यवादिता की राजा हरिश्चंद्र के पथ पर नहीं चल सकते हैं? जब हर व्यक्ति माता पिता के प्रति कृतज्ञ हो जाएगा, माता पिता की सेवा करने लगेगा, तो श्रवण कुमार के समान भक्ति लीन हो जाएंगे, सब कुछ अच्छे ठीक से चलने लगेगा। ये सोच सोच करके कहते हैं कि मैं बार बार क्या करता हूं, रोता हूं, आंसू बहाए हैं। हरिश्चंद्र तथा श्रवण कुमार दोनों ही मेरे हृदय में सदैव समाये हुए हैं। और बोले ये दोनों हरिश्चंद्र की कहानी और श्रवण कुमार की कहानी मेरे हृदय में क्या है, हमेशा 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 क्या है, समा गए हैं, मेरे हृदय में इस प्रकार से स्थापित हो गए हैं कि मैं इनको चाह कर भी क्या नहीं कर पाता हूं, भुला नहीं पाता हूं। और भुलाने की तो कोई चाहना तो है ही नहीं है, मैं भुलाना ही नहीं चाहता, मेरे हृदय में ये विराजमान हो गए और मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं भी इन्हीं के पथ पर चलूं। और आगे कह रहे हैं आज भी उस नाटक को पढ़ने से पूर्व की तरह मेरा हृदय लीन हो रहा है, ऐसा मैं जानता हूं। ऐसा मैं जानता हूं कि आज अगर उस नाटक को पढ़ा जाता है, उस राजा हरिश्चंद्र की नाटक को, कहानी को पढ़ा जाता है, कथा को, श्रवण कुमार की कहानी कथा को पढ़ा जाता है, तो आज भी मेरा हृदय क्या हो जाता है, लीन हो जाता है, उसी में डूब जाता है। पढ़ने में अगर बैठ जाऊं तो आज भी मैं उसको फिर छोड़ने का मन नहीं करता है। उस कहानी को सुन करके ऐसा लगता है कि बहुत कुछ इससे मिल रहा है। तो इस प्रकार की यहाँ उनका इन्होंने इसमें वर्णन किया है और इसमें ये वर्णन गांधी जी के द्वारा हुआ है। अगला देखेंगे व्याकरणात्मक टिप्पणी। व्याकरणात्मक टिप्पणी में सबसे पहले दिया हुआ है घटनैका। क्या दिया हुआ है? घटनैका। घटनैका में देखिए वृद्धि संधि दी हुई है। सबसे पहले तो वृद्धि संधि में ये देख लें कि कौन सा हमारा क्या है, सूत्र है। तो वृद्धि रादईच कौन सा सूत्र है? वृद्धि रादईच। और एक सूत्र और होता है वृद्धि रेची। कौन सा होता है? वृद्धि रेची। ये दो सूत्र होते हैं हमारे, ठीक है ना। वृद्धि संधि के दो सूत्र हैं, मुख्य रूप से वृद्धि रादईच आपको रखना है। अब यहां उन्होंने दिया है, देखिए घटना धन एका, क्या दिया हुआ है? घटना धन एका, घटना धन एका दिया हुआ है। सबसे पहले तो ये देख लीजिए नियम क्या है हमारी वृद्धि संधि का, तब ये आपसे घटना धन एका बनेगा, ठीक है ना। देखें अगर पूर्व पद में संधि में कम से कम दो पद होते हैं तो दो पद तो इसमें है, कम से कम दो पद, ज्यादा से ज्यादा कितने भी हो सकते हैं। तो पहला पद और दूसरे पद की बात चल रही है। उन्होंने कहा पहले पद में अगर आ हो और उसके बाद दूसरे पद में आ हो तो क्या बनता है, बड़ा आ बनता है। दोनों में आ आ हो तो मिल करके बड़ा आ बन जाता है। और अगर बड़ा आ और बड़ा आ हो तो भी क्या बन जाता है, बोले बड़ा आ बनता है। छोटा आ और बड़ा आ हो तो भी क्या बनता है, बड़ा आ बनता है। बड़ा आ और छोटा आ भी हो तो भी क्या बनता है, बड़ा आ बनता है। इस प्रकार से इन्होंने यहां बताया। अब इसके बाद अगर छोटी ई और छोटी ई, छोटी ई और छोटी ई हो तो भी क्या बनता है, बड़ी ई बनती है। छोटी ई और बड़ी ई बड़ी ई हो तो क्या बनता है, बड़ी ई बनती है। छोटी ई प्लस बड़ी ई हो तो भी क्या बनता है, बड़ी ई बनता है, ठीक है ना। इस प्रकार से इन्होंने बताया। और इसके बाद बड़ी ई और छोटी ई हो तो भी क्या बनता है, बड़ी ई। इसी प्रकार से छोटा ऊ प्लस छोटा ऊ हो या बड़ा ऊ हो, फिर बड़ा ऊ हो या छोटा ऊ हो तो क्या बनता है, बड़ा ऊ। फिर इसके बाद उन्होंने बताया कि ऋषि, छोटी ऋषि हो या बड़ी ऋषि हो, छोटी ऋषि हो या बड़ी ऋषि हो, ठीक है, तो क्या बनता है, बड़ी ऋषि बनती है। क्या बनता है, बड़ी ऋषि सामने बनता है। ये नियम है हमारा किसका, वृद्धि संधि का। ये तो सॉरी, ये हमारा दीर्घ संधि का है, क्षमा चाहते हैं, ठीक है, क्षमा चाहते हैं हम। ये हमारा दीर्घ संधि का नियम चल रहा है और हमें देखना है वृद्धि संधि, ठीक है ना, क्षम्यताम। यहां देखेंगे आ के बाद छोटा आ या बड़ा आ के बाद अगर ए या ऐ आ जाए तो क्या बनता है, ऐ बनता है। ये नियम है। छोटा आ या बड़ा आ के बाद अगर ओ या औ आ जाए तो क्या बनता है, औ बनता है। ये आपको बताना था, ठीक है। अब ये है, ये नियम देख लें। तो पहले पद में छोटा आ या बड़ा आ का होना जरूरी है, तो यहां पर बड़ा आ है, घटना में ना में बड़ा आ है ना, उसके बाद ए आ गया है, आ के बाद ए आ गया तो बड़ा आ के बाद क्या आ गया, ए आ गया है। तो धनात्मक चिन्ह देख लीजिएगा, जो प्लस का चिन्ह लगा है उसके बाद दोनों देखना, तो आ के बाद क्या आ गया, ए आ गया, तो दोनों मिलकर के क्या बनाएंगे, आई बना लेंगे, ए आई, तो ये आई बन गया है, ठीक, दोनों मिलकर के। अब यहां से हम घटना को उठाते हैं, किसको, घटना, ये हमने घटना को उठा लिया, घटना में से बड़ा आ निकल गया था इसलिए हमारा ना आधा हो गया, जो दोनों वर्णों को मिलाकर के बनाया उसको आई को यहाँ लिख दिया, एका में से ए चला गया था तो यहाँ केवल का बचेगा। इसकी मात्रा दो लगाएंगे, इसकी मात्रा कितनी होती है, दो, क्योंकि ए की मात्रा एक होती है और आई की मात्रा दो होती है, तो इसकी मात्रा दो लगेंगी, तो ये लग गया है घट नई, और का को हम जोड़ देंगे, घट नई का बन गया ना, घट नई का वृद्धि संधि। समझ में आया? इसमें भी वही है, जैसे ये आउ का बनता है तो इसमें आपने देखा होगा कर, कई बार परम धन औषधि, परम धन औषधि आया है, परम धन औषधि जो इसे लिखा हुआ है हमारा औषधि, तो इसमें भी आ के बाद देखो ये आ गया है औ आ गया, क्या आया है, औ, दोनों मिलकर के क्या बना लेंगे, औ बना लेंगे, और माँ के ऊपर इसकी मात्रा चढ़ जाएगी परमौ सधि, ये बन जाएगा हमारा परमौषधि। ये भी हमारा वृद्धि संधि का उदाहरण है, वो भी हमारा वृद्धि संधि का उदाहरण है। ठीक है, चले आगे देखेंगे। दिया हुआ है प्रयुक्तम, प्र उपसर्ग पूर्वक युज धातु से कित प्रत्यय के योग में हमारा प्रयुक्तम बनता है। प्र उपसर्ग युज धातु और कित प्रत्यय, कौन सा प्रत्यय रहेगा, कित प्रत्यय रहेगा। ठीक, जरा देख लें। प्र उपसर्ग, प्र उपसर्ग है और युज धातु है, युज धातु कित प्रत्यय में का की संज्ञा तस्य लोपा से लोप, तो केवल क्या शेष बचेगा, क्या शेष रहेगा, ता शेष रहेगा। अब युक्ता बनाना है, प्रयुक्ता बनाना है हमें, तो प्रयुक्ता में हम का के स्थान पर पहले इसको इसके चर्त संधि लगाएंगे, तो इसमें यहां हम खरीचा सूत्र से चर्त संधि लगाएंगे। कौन सी संधि, चर्त। और चर्त संधि जब हमारी लग जाएगी तो यहां हमारी देखिए प्र उपसर्ग पूर्वक जा के स्थान पर चा आ जाएगा, ठीक है ना, और ता हमारा ज्यों का त्यों। अब यहां लग जाएगा हमारा चोहकु, चा वर्ग के स्थान पर का वर्ग हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहां हो जाएगा युक, चा के स्थान पर का हो जाएगा युक ता। अब हम इनको क्या करेंगे, मिला देंगे, तो प्रा हमारा बनेगा क्या, प्रे प्रा यु क त, प्रयुक्त बन गया। अब हमें रूप तो रूप बनाना है, तो ये हमारा प्रयुक्ता पुल्लिंग में, प्रयुक्ता स्त्रीलिंग में, प्रयुक्तम नपुंसकलिंग में, ठीक है ना। तो यहाँ बना हुआ है प्रयुक्तम, क्या हो गया है ये, प्रयुक्तम हो गया है पूरा। इसके बाद अगला दिया हुआ है किंतुनज्ञाम, किंतुनज्ञाम, ठीक है ना, किंतुनुज्ञाम। तो यहां देख लेंगे किंतु धन अनुज्ञाम, किंतु धन अनुज्ञाम दिया हुआ है। तो सबसे पहले तो इसमें यण संधि है, ये लिखी हुई है। यण संधि के लिए सूत्र लगाएंगे हम कौन सा, एको यणचि, एको यणचि, एको यणचि हमारा सूत्र आ जाएगा। अब एको यणचि सूत्र क्या कहता है जरा देख लेंगे। ई उ ऋषि लिरी, ये चार स्वर हैं। अगर ये चार स्वर पहले पद में आते हैं तो हमें क्या कर देना चाहिए, इनके ई के स्थान पर या, उ के स्थान पर वा, ऋषि के स्थान पर रा और लिरी के स्थान पर ला कर देना चाहिए। ये हमारी यण संधि कहती है। एक स्थाने यण स्यादची संहितायाम परे रहते यणादेशः भवति। तो इस प्रकार से यण संधि। अब यहाँ देख लिया हमने कि पहले पद में ये पहला पद है, ये दूसरा पद है। अब पहले पद में यहाँ देखें ता में ऊ लगा हुआ है, तो यहाँ भी देखो ऊ के स्थान पर क्या होगा, वह होगा। क्या हो जाएगा, वह होगा। तो अब यहाँ देख लेंगे हम, तो ऐसे लिख दें, इसको हम कैसे लिख दें, ऐसे लिखेंगे, आधा ये ना है तो ना आधा हो जाएगा, ता हमारा आधा हो जाएगा, और इसमें से हमने क्या निकाल लिया, ऊ निकाल लिया, और अनुज्ञाम ज्यों का त्यों रहेगा, अनुज्ञाम ज्यों का त्यों रहेगा, अनुज्ञाम। अब ऊ के स्थान पर क्या करना है जरा बताएं, आप खुद बताएंगे। ऊ के स्थान पर क्या हो जाएगा, वाह हो जाएगा, और वाह कैसा होगा, लेकिन आधा होगा। क्यों? क्योंकि आगम हमेशा क्या होता है, आधा होता है। स्वर के स्थान पर वह आ गया है, अनुज्ञाम हमारा ज्यों का त्यों रहेगा। क्या रहेगा, अनुज्ञाम ज्यों का त्यों रहेगा। अब अनुज्ञाम के बाद अब हम इनको इसमें जोड़ें, तो ये जोड़ेंगे जब, तो ये देखें ना तो हमारा पहले से आधा है, ता भी हमारा आधा हो गया, तो वह हमारा ये जुड़ गया, वह भी अभी आधा ही है, लेकिन अनुज्ञाम का आ आएगा तो ये क्या हो जाएगा, पूरा हो जाएगा, और आ जुड़ जाएगा अनुज्ञाम।
ये हमारा बन गया है किंत्वज्ञाम, ठीक है ना, किंत्वनुज्ञाम, किंत्वनुज्ञाम बन गया, किंतु अनुज्ञाम, कितनी बार अनुज्ञा आज्ञा ली जाए, ठीक है। तो यण संधि हो गई। अब यण संधि में ई से भी बनते हैं, ऋषि से भी होते हैं, लिरी से भी होते हैं, तो ये बात हमेशा याद रखना। एक एक उदाहरण इनका हम दिए दे रहे हैं आपको, आपको इसकी संधि विच्छेद करके लाना है, इसको बना करके लाना है। देखिए ई से संबंधित होगा आपका शुद्ध्युपास्य, शुद्ध्युपास्य ये आपका होगा ई से संबंधित। और जो आपका दिया हुआ है मातृक्षा, ये लिखा हुआ है मातृक्षा, ये आपका ऋषि से संबंधित होगा। और लिरी हो जाए, जो लिरी होगा हमारा ममल्लकारा, ममल्लकारा, ममल, ममलरी धन, मम धन लिरिकारा, ममल्लकारा, ठीक है ना, ममल, ममल्लकारा, ममल्लकारा, ये हमारा बनेगा ममल्लकारा, ठीक है ना, ममल्लकारा, मम धन लिरिकारा, ममल्लकारा। यहाँ आप देख लीजिए इसको, तो ये आपको दो तीनों आपको भी करना है, थोड़ा सा प्रयास जरूर करिएगा। अगर आप प्रयास कर लेंगे तो आपकी जितना छोटा छोटा डाउट होगा वो आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक। चलिए इसके बाद अगला दिया हुआ है दिवानिशम। क्या दिया हुआ है? दिवानिशम। दिवानिशम दिया हुआ है दिवाचा निशाचा। ये हमारा कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। द्वंद्व समास के सूत्र होंगे हमारे दो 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 द्वंद्वम, दो दो द्वंद्वम और चार थे द्वंद्व, चार थे द्वंद्व, ये हमारा इसमें सूत्र हो जाएगा, ठीक है ना। और ये भी कह सकते हैं उभय पद प्रधान द्वंद्व समास, ठीक है ना, दोनों पद जिसमें प्रधान होते हैं वो द्वंद्व समास कहलाता है। और इसमें चार्थिक जिसमें चा का अर्थ निकलता है वो हमारा द्वंद्व समास का बोधक होता है। याद रखना चार्थे द्वंद्व, चार्थे द्वंद्व, समझ में आया। अब इसमें जैसे दिवाचा निशाचा तो दिवानिशम इसी में आ जाएगा, आहार क्या हो जाएगा हमारा, ये दिन और रात। जैसे माता चा पिता चा, ठीक है ना, माता चा पिता चा, पिता चा, ये भी तो हमारा क्या है, द्वंद्व समास का उदाहरण है, ठीक। रामश्च लक्ष्मण, रामश्च लक्ष्मणश्च, ये भी हमारा द्वंद्व समास का उदाहरण है, ठीक है ना। तो यहाँ हमारा कौन सा समास हो गया है, द्वंद्व समास हो गया। फिर इसके बाद देखेंगे स्मरणम। स्मरणम में स्मृति धातु रहेगी, ल्युट प्रत्यय रहेगा, स्मृति धातु रहेगी और ल्युट प्रत्यय रहेगा, ल्युट प्रत्यय, ठीक है ना। तो स्मृति धातु में पहले तो हम प्रत्यय को देख लेते हैं, फिर इसके बाद स्मृति को देखते हैं। लकार की और टकार की संज्ञा होगी, ला की संज्ञा होगी हमारी लसक तद्धित और टा की संज्ञा होगी हलंत्यम से, तस्य लोपा से लोप हो जाएगा और शेष क्या बचेगा, यू बच जाएगा। अब यहां हम सूत्र लगा देंगे कौन सा, युवोर नाकौ, युवोर नाकौ, युवोर नाकौ जब हमारा सूत्र लगेगा तो इसको यू को कर देगा हमारा क्या, अन, क्या करेगा, अन कर देगा। और जब ये अन हो गया है हमारा तो अब हम आगे चलते हैं। अब यहाँ होगा हमारा गुण, क्या होगा, गुण होगा। री को करेंगे हम क्या, अर, री को करेंगे अर, तो माँ निकल जाएगा और ऋषि को हो जाएगा गुण अर हो जाएगा, और यहाँ होगा हमारा अन्न ज्यों का त्यों। आ इसमें हम मिलाते हैं, आ इसमें हम मिलाएंगे तो ये बनेगा हमारा एस म र न, ठीक है ना। इतना बन गया ना स्मरण बन गया। अब इसमें हम लगाएंगे अटकुपवांग नुम मव्य वायो पी। ये सूत्र होता है कि अट प्रत्याहार के व्यवधान ना होने पर नकार का क्या कर दिया जाता है, अणाकार कर दिया जाता है। या हिंदी आप सीधा सीधा हिंदी में आपको सीधा बताते हैं कि अगर ना से पहले रा षटकोण वाला सा मूर्धन्य शा और अगर ऋषि आती है तो नकार का क्या कर दिया जाता है, अणाकार कर दिया जाता है। तो यहां पर यह बन जाएगा ना का हमारा क्या, अणा हो जाएगा, और अणा हो जाएगा तो ये बनेगा हमारा स्मरण, स्मरण बन गया है और बनाना है स्मरणम, तो सीधा सीधा बना दीजिए स्मरणम, सीधा सीधा रूप बन जाता है स्मरणम। तो यहाँ पर भी वही चीज है, प्रत्यय जरूरी होता है, प्रत्यय को देखना जरूरी होता है कि प्रत्यय यहाँ कौन सा होता है। और प्रत्यय को जब देख लिया, स्मरण हमारा हो गया, तो स्मरण के बाद यहाँ पर जैसे हमने देख लिया कि युवोर नाको सूत्र लगाया, युवोर नाको सूत्र के द्वारा यू को अन कर दिया है, समझ में आया ना, तो स्मरणम हो गया है। अब इसके बाद देखते हैं हम श्रव श्रवणानुभावापि, ठीक है ना। इसको जब देखेंगे हम तो ये देखेंगे हम लिखा हुआ है श्रवण, श्रवण औ लगा देंगे, श्रवणौ धन, श्रवणौ धन उभा उभौ, श्रवणौ धन उभौ धन अपि, ये इसका इस प्रकार से हमारा विग्रह होगा। लेकिन इसमें संधि लगी हुई है कौन सी, अयादि संधि। कौन सी संधि लगी, अयादि। अयादि संधि का सूत्र होगा हमारा एचो आयवा आयवा यावा, एचो आयवा यावा, एचो आयवा यावा जो सूत्र लगा हुआ है, तो एच प्रत्याहार में आने वाले जो वर्ण हैं हमारे कौन कौन से हैं, ए, यहां देख लेंगे, ए ओ, आई, औ, ये चार वर्ण आते हैं हमारे एच प्रत्याहार में। तो ए को, ए को क्या होता है? आय आदेश होता है। ए को आय, ओ को आओ, आई को आय, औ को आओ। ये सूत्र के द्वारा ये अगर ए दिखेगा तो आय करना पड़ेगा, ओ दिखेगा तो आओ करना पड़ेगा, आई दिखेगा तो आय और, और औ होगा तो आओ करना पड़ेगा। ये सूत्र कहता है। देखो ये लिखा है आय आओ आय आओ, तो ये पूरा सूत्र में ही लिखा हुआ है, इसीलिए यहाँ पर हमें एक एचों को क्रम से अयादिक आदेश करना ही पड़ता है। अब ये जब इतना आदेश हो जाएगा तो यहाँ हमें ये देखना है सबसे पहले कि पहला पद जो हमारा है ये पद, ये इसको हम पहले इसको इतना हल करेंगे, फिर इसके बाद उसको हल करेंगे। तो ये देखें कि पहले पद में यहाँ औ लगा हुआ है, तो हमने जैसे श्रवण लिखा, श्रवण, और श्रवण में से हमने औ निकाल लिया, ये निकाल लिया औ, और उभौ जो कहते हो यहाँ लिख दिया। क्या लिख दिया है? उभौ लिख दिया। अब औ के स्थान पर जैसे यहां देखेंगे हम, ये लिख दिया हमने श्रवण धन औ, औ था, औ के स्थान पर क्या करना है बताएं जरा, आओ। क्या करना है? आओ। हमने यहां पर आओ कर दिया और आओ के बाद यहां उभौ फिर से लिख दिया। अब हम इसको जब मिलाएंगे इस बड़ा आ को इणा इणा में, तो ये क्या बनेगा जरा बताना। श्रवणा, और वह आएगा यहां, और उभौ का उ है तो वो आएगा नीचे, और ये भा ऐसे श्रवणा उभौ इस प्रकार से बन गया। अब यहां पर हम लिख देते हैं ये आपी, ये हमारा यहां तक पूरा सिद्ध हो गया। पहला, पहला पद ये बन गया है। अभी, अभी तक जो पहला पद था हमारा वो हमारे तीन पदों में विभक्त था, अब लेकिन ये हमारा पूरा एक पद बन गया है और अब केवल अपी बचा। तो अब हमें फिर से वही पद देखना है कि पहले पद में अंतिम वर्ण क्या है, औ है, तो हमने यहां फिर से लिख दिया है श्रवणा वु, और भा में से हमने क्या निकाला, औ को निकाल लिया, और अपी हमने जो कहते हो लिख दिया। अब औ के स्थान पर फिर से देख लीजिए क्या करना है, औ के स्थान पर हमें क्या करना है आप स्वयं बताएंगे, बताएं जरा। औ के स्थान पर आओ होना है, तो हमने फिर औ के स्थान पर क्या कर दिया, आओ कर दिया। ठीक है, औ के स्थान पर आओ कर दिया और अपी को अभी हमने जो कहते हो लिख दिया। अब इसको इससे मिलाओ, इससे इसको मिलाओ, तो भाव में आ मिलेगा तो क्या बनेगा जरा बताएं, श्रवणा भा, भा में आ हो गया तो बड़ा भा हो गया, वह हमारा ज्यों का त्यों आधा आ जाएगा, लेकिन अपी का आ मिल जाएगा तो ये पूरा हो जाएगा और पी जुड़ जाएगी। अब बन जाएगा श्रवणा उभावपी, श्रवणा उभावपी, श्रवणाभु भावपी बनेगा कि नहीं बनेगा? तो इसमें कौन सी संधि है हमारी? अयादि संधि। इसमें बहुत सरल उदाहरण भी हैं, जैसे हम आपको बताएं, ये तो बहुत ज्यादा कठिन है, आप लोग इसको अगर करेंगे, जैसे ये आगे आपका पवन, ये लिखा हुआ है पवनः, ये लिखा हुआ है नायका, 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 यहीं पर लिख दिया हमने सायका, यहीं लिख दिया हमने गायका, गायका, यहीं हमने लिख दिया है नयनम, नयनम, यहीं लिख दिया है हमने पवनम। अगर आप इनको इसी अयादि संधि के आधार पर और इस सूत्र के आधार पर हल करेंगे, तोड़ेंगे, तो ये भी बन जाएगा। इतना बस याद रख लेना कि इसमें देखो, या से पहले अगर छोटा अक्षर है तो एक मात्रा में तोड़ा जाता है, और वा से पहले छोटा अक्षर है तो एक मात्रा में तोड़ा जाता है। या और वा से पहले अगर छोटा अक्षर है तो एक मात्रा में, जैसे ये लिखा हुआ है या और वा, जैसे कभी ये लिखा ना, इसमें वा से पहले या से पहले छोटा अक्षर है तो ये एक एक मात्रा में टूटेंगे। कैसे? जैसे ने धन अनम, अनम, यहां वा से पहले छोटा अक्षर है तो ये होगा पो धन अनम, तो ये एक एक मात्रा में टूट रहे ना। अब इसके बाद जैसे या और वा से पहले, जैसे ये लिखा हुआ है पावक, ये भी कर देते हैं पावकः। या और वा से पहले, या और वा से पहले अगर बड़ा अक्षर है तो दो मात्रा में टूटेगा, जैसे नई धन अका, नई धन अका, और ये लिखा हुआ है वा से पहले तो पौ धन अका। बस इतना अगर रखोगे तो इनको तोड़ करके आप अगर ऐसे बनाओगे तो पूरी संधि, आपसे कोई भी संधि नहीं टूटेगी। बिल्कुल शॉर्टकट तरीके से आपको बता दिया है तोड़ने का और जोड़ने का। तोड़ोगे नहीं जब तक जोड़ेगा नहीं, और जब तक जोड़ोगे नहीं तब तक तोड़ नहीं पाओगे। तो याद रख लेना, तोड़ना भी है और जोड़ना भी है, ठीक है ना। तोड़ना पड़ेगा, जोड़ना भी पड़ेगा। चलिए आगे देखेंगे, अगला हम देखते हैं आगे हमारी संधि कौन सी रहेगी वो जरा देखेंगे। आगे हमारी संधि रहेगी इत्यहम। क्या दिया हुआ है? इत्यहम। इत्यहम को जरा देखेंगे हम। इति धन अहम, क्या दिया हुआ है? इति धन अहम।
यहाँ यण संधि है, एको यणचि सूत्र रहेगा। कौन सा सूत्र रहेगा? एको यणचि। एको यणचि सूत्र से एक एक के स्थान पर यण आदेश करना है, जैसे ई उ ऋषि लिरी, इसके स्थान पर या, इसके स्थान पर वा, इसके स्थान पर रा और इसके स्थान पर ला होगा। ठीक है, ये यण संधि का नियम होता है, इसको जरा ध्यान से देखिए। पहले पद में ई है तो ई, ई को निकाल लिया हमने, ई को निकाल लिया, अहम ज्यों का त्यों लिख दिया, ठीक है ना। ई के स्थान पर हमें क्या करना है, इत, ई के स्थान पर या कर देना है और अहम हमारा ज्यों का त्यों आ जाएगा। ठीक, अब हम जब इसको जोड़ेंगे एक दूसरे से तो ये बनेगा हमारा इत्यो, क्या बनेगा? इत्यो, और अहम का आ मिल जाएगा तो यह पूरा हो जाएगा और ह अम हम, इत्यहम, इत्यहम बन जाएगा यण संधि के आधार पर। ठीक है, तो कोई दिक्कत आएगी क्या समझ में? कोई नहीं आनी चाहिए दिक्कत। चलिए आगे देखते हैं। अगला दिया हुआ है सत्यानुसरणम, सत्यस्य अनुसरणम षष्ठी तत्पुरुष समास हो जाएगा। सत्या, सत्यस्य अनुसरणम षष्ठी, सत्य का अनुसरण, तो षष्ठी विभक्ति है, का का चिन्ह निकल रहा है, इसलिए का का कार, कारक चिन्ह षष्ठी के क्या होते हैं? का के की, नानेनी, रारेरी, सत्य का अनुसरण, तो सत्यस्य अनुसरणम सत्य अनुसरणम षष्ठी तत्पुरुष समास। अब इसमें देख लें, संधि भी थोड़ा देख लेंगे। संधि है इसमें सत्य धन अनुसरणम, क्या दिया हुआ है? अनुसरणम, सत्य धन अनुसरणम, सत्य धन अनुसरणम। ठीक है, सत्यधन अनुसरणम में देखें पहले पद में ये दिया हुआ है आ और दूसरे पद में भी आ है, दोनों मिलकर के बड़ा आ बना लेंगे और जब बड़ा आ बनता है तो कौन सी संधि होती है? दीर्घ संधि होती है। और दीर्घ संधि जब होगी तो सूत्र भी आपको पता होगा कि कौन सा रहेगा, अकः सवर्णे दीर्घ, अकः सवर्णे दीर्घ, तब हमारा कौन सा सूत्र रहेगा? अकः सवर्णे दीर्घ। ठीक है ना, और अकः सवर्णे दीर्घ रहेगा तो ये बनेगा आ। तो हम इसमें देखेंगे सत्य, सत्य और सत्य का आ निकल, आ निकल गया था तो हमारा आधा हो जाएगा। अनुसरणम में का भी आ निकल गया था तो नुसरणम, ठीक है ना, नुसरणम। अब इसमें आ को इसमें जोड़े तो ये बनेगा सत्या, क्या बनेगा? सत्या। और नुसरणम दिया हुआ है, नुसरणम, तो सत्यानुसरणम शब्द पूरा बन जाएगा हमारा सत्यानुसरणम। अब सत्यानुसरणम बन गया, दीर्घ संधि हो गई है, इसमें समास भी था, इसमें संधि भी बता दी आपको, ठीक है ना। तो इसमें सत्यानुसरण। फिर दिया हुआ है भवितव्यम, भू धातु है और तव्यत प्रत्यय है, जरा देखेंगे भू धातु तव्यत प्रत्यय रहेगा, भू धातु से तव्यत प्रत्यय रहेगा, भू से बनेगा भव, भू से बनेगा भव और तव्यत में हमारा तव्य शेष रहता है, ताकि संज्ञा हलंत्यम से तस्य लोपा से लोप से तव्य शेष रहेगा। ठीक, अब यहाँ दे, यहाँ इट, इट का आगम होगा, भव, इट और तव्य, तव्य, टा की संज्ञा तस्लोपा से लोप, तो हमारा यहाँ ये हो केवल ई बचेगा, ठीक है ना। तो भव क्या बनेगा? भव, भव ई, ठीक है, भव ई और टा, भव ई तव्य रहेगा, तव्य ई इसमें आकर के जुड़ेगा तो ये बनेगा भवि, क्या बनेगा? भवि, और तव्य आकर के इसमें जुड़ जाएगा तो बनेगा तव्य, भवितव्य। और भवितव्य एक पुल्लिंग में बन जाएगा, बनेगा भवितव्य, भवितव्या स्त्रीलिंग में, और बनेगा भवितव्यम, भवितव्यम, भवितव्यम हमारा बन जाएगा नपुंसकलिंग में। तो ये पुल्लिंग स्त्रीलिंग तब्यत और अनियर प्रत्यय से बनने वाले शब्द पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसक तीनों लिंगों में चलते हैं, ठीक है ना। रूप समझ में आया तो ये बन गया हमारा, ये रूप के रमा के समान रूप चल जाएंगे इसके, ठीक है ना। ये राम के समान, रमा के समान और फल के समान। अब आगे देखेंगे शक्यते, शक धातु कर्मवाच्य विधिलिंग, विधिलिंग लकार में शक्यते बनता है। प्रथम पुरुष एक वचन में रूप बनेगा, एक वचन देखिए विधिलिंग लकार रहता है, हमारे लकार कितने हैं? पाँच दस लकार हैं, वैसे वैसे तो दस लकार है, लेकिन हमको पढ़ने येसु पंचमो लकार है छंदो मात्र गोचरा, पांच लकारों को देखना चाहिए। तो सबसे पहला है हमारा लट लकार, लृट लकार, लंग लकार, लोट लकार, लोट लकार और विधिलिंग लकार। विधिलिंग लकार होता है चाहिए के अर्थ में, किसके अर्थ में? चाहिए के अर्थ में, चाहिए के अर्थ में। और यहाँ पर जो हमारे पुरुष होंगे, प्रथम पुरुष, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष, उत्तम पुरुष, ये तीन पुरुषों में हमारे रूप बनेंगे। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, इस प्रकार से इनके रूप बनते हैं। तो यहाँ बने, यहाँ जो इन्होंने बनाया है शक्यते, क्या बनाया है? शक्यते। अब यहाँ बनेगा हमारा शक्यते, ठीक है, क्या बनेगा? शक्यते, आत्मनेपद में बनेगा, याद रखना, शक्य शक्यते, शक्यते, शक्यन्ते, ठीक है ना, शक्यते, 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 शक्यन्ते, शक्ये, शक्यन्ते, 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 इस प्रकार। जैसे हमारा वो बनता है लभते, लभेते, लभन्ते, तो उसी प्रकार से बनेगा शक्यते, शक्यते, शक्यन्ते, इस प्रकार से बन जाएगा। फिर लभे से लभेध्वे, लभध्ववे, ठीक है, और फिर बनेगा लभध्वा महे, लभध्वा महे, लभध्ववे, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमारे ये रूप बन जाएंगे विधिलिंग लकार में। तो ये हमारा एक वचन का कर्मवाच्य विधिलिंग लकार देखो ये दिया हुआ है एक वचन, तो एक वचन में ही बना है ना शक्यते, बन गया। चलिए आगे देखेंगे, फिर दिया हुआ है सर्वस्यास्य, सर्वस्यास्य में दीर्घ संधि दी हुई है, देखें सर्वस्य, सर्वस्य धन अस्य, सर्वस्य धन अस्य। दीर्घ संधि है इसमें, जरा देख लें, दीर्घ संधि है तो दीर्घ संधि का सूत्र होगा अकः सवर्णे दीर्घ, अकः सवर्णे दीर्घ, ये हमारा सूत्र रहेगा। इसका नियम वही है कि पहले पद में आ, पहले पद में आ या बड़ा आ, उसके बाद भी दूसरे पद में छोटा या बड़ा आ हो तो हमारा क्या बनता है, बड़ा आ बनता है। फिर छोटी ई हो या बड़ी ई हो, उसके बाद दूसरे पद में भी छोटी ई हो या बड़ी ई हो तो क्या बनता है, बड़ी ई बन जाता है। फिर इसके बाद छोटा ऊ या बड़ा ऊ हो, इसके बाद बड़ा ऊ या छोटा ऊ हो तो हमारा क्या बन जाता है, बड़ा ऊ बन जाता है, ठीक है ना। इसके बाद उन्होंने कहा है कि ऋषि और छोटी ऋषि या बड़ी ऋषि हो, फिर इसके बाद छोटी ऋषि या बड़ी ऋषि हो तो हमारा क्या है, बड़ी ऋषि बनती है। क्या बनती है, बड़ी ऋषि बनती है। तो इस संधि के आधार पर यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ छोटा आ है, यहाँ छोटा आ है, दोनों पदों में छोटे छोटे आ मिलकर के बड़ा आ को बना लेते हैं, ठीक है ना। छोटा आ छोटा आ, आ मिलकर के हमारा क्या बनेगा, बड़ा आ बन जाएगा। और जब बड़ा आ बनेगा तो यहाँ अकः सवर्णे दीर्घ हमारा सूत्र कहेगा कि अक्ष से सवर्णी अच परे हो तो दीर्घ होता है, ठीक है ना। प्रथम पद और द्वितीय पद में अगर दोनों में समान वर्ण, एक ही समान जाति के वर्ण मिल जाते हैं तो वहां क्या हो जाता है, हमारा दीर्घ संधि का योग बनता है। आ आ मिलकर के हमारा बड़ा आ बन गया। अब हमने इसमें सर्वस्व, सर्वस्व में से छोटा आ को निकाल लिया तो हमारा या आधा पड़ गया, और अस्य में से भी हमारा आ निकल गया था तो आधा सा और या बचा हुआ है, ठीक। अब बड़ा आ आकर के इसमें मिल जाएगा तो ये हमारा इसमें क्या बनेगा, सर्वस्व, सर्वस्या बन जाएगा और स्या आधा जुड़ेगा सर्वस्यास्य, क्या बनेगा हमारा, सर्वस्यास्य। अब सर्वस्यास्य यहां बन गया है तो यहां कौन सी संधि हो जाएगी, दीर्घ संधि हो जाएगी। दीर्घ संधि का नियम यही होता है कि अका सवर्णी दीर्घ कहता है, अक्ष से सवर्णी एक ही समान जाति के वर्ण आमने सामने दोनों पदों में मिलते हैं तो सवर्ण दीर्घ होता है। सवर्ण दीर्घ होने का कारण उन्होंने बताया है कि अक प्रत्याहार में आने वाले वर्ण, अक प्रत्याहार कहाँ से बनता है हमारा, महेश्वर सूत्रों से। महेश्वर सूत्र कहाँ से है, अष्टाध्यायी लघु सिद्धांत कौमुदी से। पाणिनीय व्याकरण के आधार पर चतुर्दश सूत्रों को बनाया गया है। अयोण लिरिक एओंग अयौच हैवरट लण इमंगणनम झवई गड़दस जबगड़दस खप चटत चट्टो कप सस्सर हल। तो ये चौदह सूत्र होते हैं और चौदह सूत्रों के आधार पर प्रत्याहार होते हैं। प्रत्याहार हमारे बयालीस होते हैं, हैं और बयालीस तैतालीस भी मिलते हैं और तैतालीस चवालीस भी मिलते हैं। सिद्धांत कौमुदी के आधार पर प्रत्याहारों की संख्या होती है हमारी चौवालीस, ठीक है ना। याद रखिएगा कहीं कहीं पर तैंतालीस भी देखने को मिल जाती है, लेकिन दो प्रत्याहार ऐसे होते हैं जो वैदिक पद्धति पर प्रयोग में लाए जाते हैं। वैदिक पद्धति पर प्रयोग में लाने के लिए दो प्रत्याहार, एक हमारा रम प्रत्याहार और एक यम प्रत्याहार होता है। तो ये हमारा वैदिक पद्धति के आधार पर किसमें लाया जाता है, वेदों में प्रयोग किया जाता है। तो भाषा व्याकरण के आधार पर केवल बयालीस प्रत्याहारों का हमारी लघु सिद्धांत कौमुदी में प्रयोग किया गया है। कितने? 42 प्रत्याहार होते हैं। अर्थात हम ऐसा कह सकते हैं कि दुई दुई चत्वारिंशत, Sanskrit में कहेंगे तो दुई चत्वारिंशत, हिंदी में कहेंगे तो बयालीस, और अगर आप अंग्रेजी भाषा के आधार पर तो 42। ठीक, ये लघु सिद्धांत कौमुदी के आधार पर हमारे प्रत्याहार होते हैं। प्रत्याहार का अर्थ होता है संक्षिप्तीकरण, संक्षेप रूप, छोटा रूप, ठीक है ना। तो यहां तक बात आपकी क्लियर हो गई है। आकाश सवर्णे दीर्घा जो बना हुआ है तो इस प्रकार से अक बनता है, यही हमारा प्रत्याहार है। रम प्रत्याहार ऐसे बनता है, रम प्रत्याहार, ऐसे यम प्रत्याहार बनता है, ऐसे ही एंग प्रत्याहार बनता है। तो ये प्रत्याहार होते हैं, छोटा रूप होता है, एक तरह से ट्रिक मान सकते हैं आप अपनी भाषा में उसको, लेकिन यहाँ उसको प्रत्याहार ही आपको मानना पड़ेगा। चलिए, यहां तक तो कोई समस्या नहीं जा रही है आप लोगों को। अगर कोई दिक्कत समस्या जा रही है तो आप हमसे बोल भी सकते हैं, ठीक है ना। अगर कोई आपको दिक्कत समस्या जाए तो आप कमेंट में लिख करके हमें बता सकते हैं कि यहाँ पर ये समस्या जा रही है, प्रत्याहार क्या होता है, कोई भी चीज़ है तो आपको ग्रामर जब हम पढ़ाएंगे, ग्रामर का जब पार्ट उठाएंगे तो उसमें आपको एक एक चीज़ सारी चीज़ें समझाएंगे। इसमें इतना ज़्यादा नहीं व्याकरण हो पाती है ये, क्योंकि सिलेबस को लेकर के आगे बढ़ना होता है और पार्ट को लेकर के, पार्ट के भी बहुत बड़े लंबा वीडियो नहीं कर सकते हैं कि आपको व्याकरण भी पढ़ाते जाएँ, पाठ भी साथ साथ पढ़ाते जाएँ, तो ऐसा भी नहीं हो सकता। एक साथ दो कार्य नहीं किए जाते हैं, दो दो नाव पर सवार होने का हमें कभी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि जो अक्सर दो नाव पर जो सवार होता है वो अक्सर पार नहीं होता है। पार का मतलब समझ रहे, वो अपनी मंजिल को प्राप्त नहीं कर सकता। एक एक चीज को लेकर के चले, उसको बहुत अच्छे तरीके से तैयार करें। बाकी कोई दिक्कत समस्या जाती है तो उसके लिए हम लोग हैं, आप तो केवल हमसे बताइएगा, संकेत करिएगा कि कहां पर समस्या जा रही है। इसके बाद आगे देखते हैं। हाँ, ये हमारा भाग दो यहाँ पर कंप्लीट होता है। भाग दो को हमने पूर्णतः कंप्लीट कर लिया है। प्रथम भाग और द्वितीय भाग हमारा gandhinah sansmaranam नामक पाठ से हमने पूरा कर लिया है। तो बहुत अच्छे से आप लोग भी तैयार करते रहिएगा, जहां कोई समस्या जाए तो बताते रहिएगा। आपको मैं बता दूं, परेशान होने की आपको आवश्यकता नहीं है। आप किसी भी मीडियम से हो, चाहे CBSE हिंदी मीडियम हो, चाहे CBSE इंग्लिश मीडियम हो, ठीक है ना। आप चाहे UP Bihar board, MP board, कहीं से भी संबंधित हो, आपको परेशान होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि योग्य शिक्षकों के साथ आपको उच्च क्वालिटी की शिक्षा हमारे संस्थान Magnet Brains से आपको प्रोवाइड कराई जाती है। और आपको ये पता भी है कि भारत का नंबर वन हमारा हंड्रेड परसेंट एजुकेशन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देने वाला संस्थान है। तो इसीलिए आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। कहीं भी कोई समस्या जाती है तो आप इंद्रजाल के माध्यम से, इंटरनेट के माध्यम से, आप चाहे यूट्यूब पर जाएं, ट्विटर पर जाएं, इंस्टा पर जाएं, टेलीग्राम पर जाएं, कहीं पर भी जाएं, आपको केवल Magnet Brains डाल करके आपको सर्च करना है, आपको लिंक के द्वारा आप वहां तक पहुंच सकते हैं। और सबसे अच्छी बात तो यह है कि अगर कोई विद्यार्थी शुरू से नहीं भी पढ़ पाया है तो वीडियो पर जाकर के भी पढ़ सकता है, और अगर नोट्स की आवश्यकता आपको पड़ती है तो बुक्स और ई बुक्स के माध्यम से हमारे यहाँ पर नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं, तो आप उनको भी हमसे लिंक पर जाकर के संपर्क कर सकते हैं, नोट्स भी हमसे प्राप्त कर सकते हैं। तो याद रखिएगा, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, हम आपके साथ तत्पर रहते हैं और हमेशा रहेंगे। आप भी खुश रहिएगा, प्रसन्न रहिएगा और मन पर आपको, दिमाग पर कोई लोड नहीं ले लेना है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको, हमारी शुभकामनाएं, बने रहिएगा हमारे साथ।